Hello friends, welcome back to electrical fever. एक ऐसा बुखार जो आपको कभी नहीं होने देगा बीमार। तो आज हम एक बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट डिस्कस करने जा रहे हैं। अगर आप एक electricalengineering के स्टूडेंट हैं तो ये कॉन्सेप्ट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कोई भी बंदा आपसे इस कॉन्सेप्ट पे सवाल पूछ सकता है और आपको उसका जवाब बिल्कुल क्लैरिटी के साथ आना चाहिए, बिल्कुल एक्सप्लेनेशन के साथ आना चाहिए। तो आज का जो हमारा सवाल है उसमें यह है कि आपके पास दो Bulb हैं, एक 60 वॉट का Bulb, दूसरा 100 वॉट का Bulb. तो पहले सवाल में क्या है कि हमने दोनों Bulb सीरीज में कनेक्ट करे तो उनमें से दोनों Bulb में से कौन सा Bulb ज्यादा ब्राइटली ग्लो करेगा। दूसरा सवाल यह है कि दोनों को हमने पैरेलल में कनेक्ट करा तो कौन सा Bulb ज्यादा ब्राइटली ग्लो करेगा। तो आज हम इस कंसेप्ट को बिल्कुल कैलकुलेशंस के साथ समझेंगे। तो जल्दी से हम इस कंसेप्ट को शुरू करते हैं। तो चलिए जल्दी से इस कंसेप्ट को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि हमने 60 वॉट का Bulb और 100 वॉट का Bulb दोनों को सीरीज में कनेक्ट किए है। ये, ये जो हमारे दोनों Bulb हैं ये 220 वोल्ट रेटिंग के ऊपर काम करने के लिए बने हुए हैं, ठीक है। तो इस कैलकुलेशंस में डूबने से पहले हम एक चीज डिस्कस करना चाहेंगे, that is voltage divider rule. तो हम Voltage डिवाइडर रूल देख लेते हैं पहले। सपोज कीजिए जैसे हमारे दोनों सर्किट, दोनों Bulb इस सीरीज में कनेक्टेड हैं, तो अगर हम Voltage अक्रॉस V, R one निकालें तो V one is equal to total voltage into R one divided by R one plus R two and V two is equal to V into R two divided by R one plus R two. तो 220 वोल्ट अब हमने टोटल सप्लाई को दिया, पर ये दोनों Bulb ही 220 वोल्ट की रेटिंग पे काम करने के लिए बने हुए हैं। तो स-, इ-, मतलब दोनों की Power रेटिंग्स अलग है, दोनों की Voltage रेटिंग सेम है, इसलिए दोनों का रेजिस्टेंस अलग-अलग होएगा। तो सर्किट में ये दोनों अलग-अलग Voltage कंज्यूम करेंगे, ठीक है। तो सबसे प-, अब हम थोड़ा कैलकुलेशंस के अंदर डूब के देखते हैं कि क्या हम देखना चाह रहे हैं, ठीक है। पहला Bulb हमारा 60 वोल्ट 220 वोल्ट, दूसरा Bulb 100 वोल्ट 220 वोल्ट, ठीक है। तो प-, हमें पता है कि जो Power होती है, Power क्या फॉर्मूला क्या होता है हमारा, V square divided by R, ठीक है। इस फॉर्मूला को ध्यान में रखते हुए हम आगे सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो यहां से हमने क्या किया, इन दोनों को चेंज करके निकाला R equal to V square by P, ठीक है। और power equal to I square R होता है, ये दोनों चीजें हमें पता है, ठीक है। तो हमारे पास ये कॉन्फ़िगरेशंस है, ये बी वन की, ये कॉन्फ़िगरेशंस बी टू की, 60 वोल्ट, 60 वोल्ट, Power 60 वोल्ट और रेटिंग 220 की, ठीक है।
तो यहाँ से ये चीज हटा देते हैं। तो अब देखें R1 निकालेंगे V1 square by P, ये कैलकुलेशन की तो हमें मिला 806.67 ओम्स, और R2 भी हम ये कैलकुलेशन की मिला 484 ओम्स। तो इससे हमें क्या पता लगा कि जिसकी Power रेटिंग ज्यादा, जिस Bulb की Power रेटिंग ज्यादा, उस Bulb का रेजिस्टेंस कम मिल रहा है हमें। उस Bulb का रेजिस्टेंस कम मिल रहा है तो सीरीज में वोल्टेज डिवाइडर रूल को यूज करेंगे हम, तो यहाँ पे क्या आएगा, V1 की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये नहीं, V1 की वैल्यू V की यहाँ 220, R1 484, 484 plus 806.67। सो V1 जो R1 को, जो हमारा हंड्रेड, हंड्रेड वोल्ट Bulb को मिलेगा वो होएगा कम जो V2 हमें 60 वॉट वाले Bulb को मिलेगा, ठीक है, उससे कम वैल्यू आएगी क्योंकि उसका रेजिस्टेंस कम आ रहा है, ठीक। तो टोटल रेजिस्टेंस हम सीरीज में क्या होता है हमारा R1 plus R2, हमने टोटल रेजिस्टेंस कैलकुलेट करा है वो आया 1290.67 ओम्स, ठीक है। अब हम निकालेंगे I equal to V by R। हमने ओम्स लॉ पढ़ा है, ओम्स लॉ, ओम्स लॉ क्या होता है हमारा V equal to I by, I into R, ठीक है। ओम्स लॉ से अप्लाई करा हमने तो I मिलेगा हमें V by R, ठीक है। ये वोल्टेज डिवाइडर हटा देते हैं यहाँ से, हमने इसके बारे में समझ लिया है। तो हमारे पास ओम्स लॉ है अब, ठीक है, वोल्टेज डिवाइडर आप देख चुके हैं। Ohm's law is this, V equal to I R, इससे हमने टोटल करंट निकाला सर्किट का, that comes 0.17 ampere, ठीक है। अब सीरीज में एक बात सेम रहती है, series, in series current remains same but voltage divides, ठीक है। करंट सेम रहेगा तो दोनों हमारे जो बल्ब्स हैं R1 and R2, इनमें करंट जितना फ्लो करेगा that is 0.17 ampere, okay, इतना करंट फ्लो करेगा इस सर्किट से। तो हम Power निकालेंगे आई स्क्वायर आर से। तो जब हमने PC1 power consumed by bulb 1 निकाल ली तो I point seven one seven square into eight zero six point six seven which comes out to be 23.31 volts, and similarly power consumed by bulb 2 निकाल ली तो that is 0.17 square into 484 that comes out to be 13.98 volt. तो अब जितनी ज्यादा एक Bulb Power कंज्यूम करेगा उतना ज्यादा ब्राइटली वो ग्लो करेगा। So that's why PC1 is greater than PC2 and 60 watt bulb glows brighter. तो यहाँ से ये सेम समझ आती है कि अगर हमारे पास दो सेम वोल्टेज रेटिंग के बल्ब्स हैं तो जिस Bulb की Power रेटिंग कम होएगी वो Bulb सीरीज में सबसे ज्यादा brighter ग्लो करेगा, ठीक है।
तो ये चीज आपको समझ ली कि क्योंकि उसका रेजिस्टेंस ज्यादा है, रेजिस्टेंस ज्यादा है तो उसके पास Voltage ज्यादा आएगी, Voltage ज्यादा आएगी, इसके कारण वो Power कंज्यूम भी ज्यादा करेगा। ठीक है, बेसिक फंडा ये है। करंट की तरफ से जाएँ तो करंट दोनों में सेम फ्लो करेगा, जिसका रेजिस्टेंस ज्यादा हुआ उसमें Power कंज्यूम ज्यादा होएगी, उसमें Power कंज्यूम ज्यादा होएगी वो ज्यादा ब्राइटली ग्लो करेगा। तो आई होप ये चीज आपको समझ आ चुकी होगी। तो ये हम सब सारा ये एरिया क्लियर कर देते हैं अब। ठीक है, तो अब हम देखते हैं कि Bulbs कनेक्टेड इन पैरेलल। अब क्या हो रहा है, कनेक्टेड पैरेलल हैं तो हमारे दोनों Bulbs R1 and R2 directly battery के क्रॉस कनेक्ट कर दिए हमने 220 वोल्ट्स की जो हमारी बैटरी थी। ठीक है, तो इसमें हम कैलकुलेशंस देखते हैं। सबसे पहले कैलकुलेशंस में कोई डिफरेंस नहीं आएगा। सबसे पहले हमने सिर्फ रेजिस्टेंस ही निकाले, दैट सेम रहेगा 484 और 806.67 ओम्स। ठीक, अब रेजिस्टेंस, जब टोटल रेजिस्टेंस हमारा पैरेलल में होता है, ये आप देखें 1 by R equal to 1 by R one plus 1 by R two होता है। अगर इसको मैं सॉल्व करूँ तो R equal to R one R two by R one plus R two मिलता है हमें। वही चीज हमने यहाँ पे यूज करी है, वो फॉर्मूला डायरेक्ट, और सर्किट का रेजिस्टेंस निकाला है 302.5 ओम्स। ठीक है, इस चीज को यूज करके उसके बाद हमने ओम्स लॉ यूज किया, V equal to I R, और उसके बाद 220 से रेजिस्टेंस को डिवाइड करके हमने करंट को निकाला, that comes out to be 0.73 amperes. ठीक है, 0.73 एम्पियर्स आ गया है। अब हम करंट डिवाइडर रूल यूज करेंगे। करंट डिवाइडर रूल यूज करके अब हम डिवाइड करेंगे current in both the Bulbs. ठीक है, करंट डिवाइडर रूल को समझें आप, तो यहाँ से अब हमारा टोटल करंट I T आ रहा है। अब ये I one और आई टू दोनों में डिवाइड होएगा। ठीक है, डिवाइड होएगा, I one comes out to be I T into R two divided by R one plus R two, और ये आई टू आएगा I T into R one divided by R one plus R two. तो ये कंसेप्ट आपको पता होएगा, जितना ज्यादा रेजिस्टेंस उतना कम करंट। इसीलिए हम करंट डिवाइडर सर्किट में क्या करते हैं कि जिस ब्रांच में हमें करंट निकालना होता है उसके अपोजिट ब्रांच वाले रेजिस्टेंस को टोटल करंट से मल्टीप्लाई करते हैं और डिवाइड कर देते हैं दोनों रेजिस्टेंस के सम से, ताकि हमें जिस ब्रांच में ज्यादा रेजिस्टेंस है उसमें कम करंट मिले और जिस ब्रांच में कम रेजिस्टेंस है उसमें ज्यादा करंट मिले। तो ये हमारा बेसिक फंडामेंटल है करंट डिवाइडर सर्किट का। तो हमने करंट डिवाइडर सर्किट निकाला और I one की वैल्यू निकाल ली यहाँ पे और आई टू की वैल्यू भी निकाल ली। अब हम देख सकते हैं कि जो हमारा 100 वोल्ट वाला Bulb है जिसकी रेजिस्टेंस कम थी उसमें अब करंट ज्यादा जाएगा, उसमें करंट ज्यादा जाएगा तो उसकी Power कंज्यूम ज्यादा आएगी और वो ज्यादा ब्राइटली ग्लो करेगा। तो आई हमने P one निकाली वो ऑलमोस्ट 60 वोल्ट आई, P to निकाली वो 100 वोल्ट आई, P C two P C one से ग्रेटर आई, इसलिए 100 वोल्ट Bulb ज्यादा ब्राइटली ग्लो करेगा। इसको हम डायरेक्टली भी देख सकते हैं, कैलकुलेशन में ना भी जाते तो भी हो जाता, क्योंकि हमें पता था कि सर्किट में जो हमारे Bulb है वो 220 वोल्ट रेटिंग के लिए बने हुए हैं और हमें सर्किट से 220 वोल्ट रेटिंग ही मिल रही है, इसलिए वो दोनों अपनी एक्चुअल कैपेसिटी पे भी काम करेंगे, that is 60 volt and 100 volt. तो that's why 100 watt bulb will glow brighter. I hope you understand this concept और ये चीज आपको दोनों चीजें समझ आ गई होंगी बिल्कुल क्लैरिटी के साथ।
समरी देखते हैं कि सीरीज में क्या हुआ, 60 वॉट का जो Bulb था हमारा वो ज्यादा ब्राइटली ग्लो कर रहा था 100 वॉट से, क्योंकि रेजिस्टेंस कम ज्यादा था उसका, करंट सेम था, इसलिए Power कंज्यूम ज्यादा थी, 60 वॉट ज्यादा, अ, अ, ब्राइटली ग्लो करेगा। पैरेलल में क्या हुआ, दोनों को सेम Voltage मिल रही है 220 वोल्ट, जो कि उनकी रेटेड Voltage है। रेटेड Voltage है तो रेटेड Power ही देंगे, वो रेटेड Power देंगे तो जिसकी Power ज्यादा वो वाला ही ज्यादा ब्राइटली ग्लो करेगा। और ये कंसेप्ट आप देख लीजिए कि जो Bulb ज्यादा Power डिसिपेट करेगा वही Bulb ग्लो करेगा ब्राइटली ज्यादा, ठीक है। तो ये चीजें हमने समझ चुके हैं, करंट वाला कॉन्सेप्ट है, ये वाला सीरीज में, पैरेलल में Voltage वाला कॉन्सेप्ट। और हाँ, हाउस होल्ड में सारी वायरिंग हमारी पैरेलली होती है ताकि सारे बल्ब्स हमारे इक्वली अपनी फुल कैपेसिटी पे काम कर पाए और हमारी फुल ब्राइटनेस हमें अचीव हो पाए। Thank you and stay tuned with me. मैं आपका होस्ट और दोस्त हर्षल जिंदल मिलूंगा आपको अगले हफ्ते एक नए टॉपिक के साथ। Like, Share और Subscribe करना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में बताएं आपको हमारे टॉपिक्स कैसे लग रहे हैं, कोई कमी लग रही है वो भी जरूर बताएं। Like, Share और Subscribe करते रहिए बहुत ही हैवी मात्रा में। अगर आपका कोई सजेशन है जरूर हमें बताएं। मैं आपको मिलूंगा अगले संडे, तब तक के लिए टाटा बाय।